कहते हैं समर्थ को नहीं दोष गोसाई। क्या China में OIC की टीम पहुंची थी? कहाँ? शिनजियांग। और शिनजियांग में पहुंचने के बाद OIC की टीम ने जो कहा, सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जानेंगे OIC ने क्या कहा। ये OIC क्या है? वही संतावन देशों का समूह जो भारत को कई बार ज्ञान देता है कश्मीर मामले में। जानेंगे आखिर शिनजियांग इस इलाके के लिए, उइगर मुसलमानों के लिए OIC ने क्या कहा है। तो वहीं दूसरी तरफ क्या भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया है फिर से POK में? सच क्या है? भारत ने आधिकारिक बयान देकर समझा दिया है सच क्या है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। वैसे आपको बता दें, ये देखा गया है, मैंने पहले ही कहा, समर्थ को नहीं दोष गोसाई। जो शक्तिशाली होते हैं, थोड़ा ताकतवर होते हैं, पैसे वाले होते हैं, उनकी बहुत सारी गलतियां छिप जाती है। कुछ ऐसा ही होता है। चीन ने OIC को कहा, यानी संतावन देशों के समूहों को कहा, सुनो, दुनिया कहती है कि शिनजियांग में समस्या है, दुनिया कहती है कि हम उइगरों का दमन करते हैं, दुनिया कहती है कि यहाँ मानव अधिकार का उल्लंघन होता है, तुम आओ, तुम खुद देख लो। अब जरा सोचिए, बात भी China सही कह रहा है। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक चीन उइगर मुस्लिमों का दमन कर रहा है। यही नहीं, चीन उइगरों के खिलाफ मानवता के खिलाफ अपराध और नरसंहार का भी उसके ऊपर आरोप है। मानवाधिकार गुटों का कहना है कि चीन ने 10 लाख उइगर मुस्लिमों को उनकी इच्छा के विपरीत हिरासत में रखा हुआ है। चीन का दावा है कि चीन ये कहता है, नहीं नहीं, हमने रखा है री एजुकेशन कैंप में, उन्हें फिर से समझा रहे हैं, शिक्षा दे रहे हैं। यही नहीं, मानवाधिकार गुटों के मुताबिक भी चीन ने हजारों की तादाद में मुस्लिमों को जेल में डाल दिया है। बीबीसी ने साल 2022 में पुलिस की फाइल के आधार पर खुलासा किया था कि चीन व्यापक पैमाने पर इन शिविरों का इस्तेमाल करता है। यही नहीं, इन कैंपों से भागने वाले को बड़ी गजब की सजा भी दी जाती है। अमेरिका ने आरोप लगाया है कि चीन उइगरों के शिनजियांग प्रांत में बहुत कुछ कर रहा है जो गलत है। मानवाधिकार गुट एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट वॉच ने अपनी रिपोर्ट में चीन पर मानवता के खिलाफ अपराध करने का आरोप लगाया है। चीन कहता है ये सब झूठ बोल रहे हैं, ये सब गलत बोल रहे हैं, हम री एजुकेशन दे रहे हैं। हो सकता है री एजुकेशन दे रहा हो, तभी तो कह रहा है। इसने ठोक कर कहा कि OIC आप आ जाओ, अपने राजनयिकों को लेकर आओ, देखो शिनजियांग और शिनजियांग देख कर जाओ और बताओ कि क्या है सच। इस्लामिक देशों का संगठन OIC जो अक्सर जम्मू कश्मीर और मुस्लिमों को लेकर भारत के खिलाफ हमला बोलता रहता है। इनके प्रतिनिधियों ने चीन के शिनजियांग में जो उइगर वाला इलाका है वहां यात्रा की। शिनजियांग वही इलाका जिसे दुनिया की सबसे बड़ी जेल कहा जाता है। लाखों की तादाद में उइगर मुस्लिम चीन का दमन झेल रहे हैं और यहाँ पर तो ये भी है कि China के ऊपर ये भी आरोप लगता है कि वो मस्जिदों को भी तोड़ रहा है। पर OIC के जो प्रतिनिधि गए थे, राजनयिक गए थे, उनके मुंह से फूल झड़ रहे थे। उन्होंने ड्रैगन की जमकर तारीफ की है। उन्होंने कहा है बिल्कुल अच्छी बात है, यहाँ पर कुछ भी वैसा नहीं हो रहा है, कोई अन्याय नहीं हो रहा है। आपको बता दें ऐसा नहीं है, चीन ने उस इलाके में दिखाया, विकास को दिखाया और दिखाया कि देखो उइगर मुस्लिमों के जीवन स्तर को हमने कैसे ऊंचा उठाया है, उन्हें अच्छा घर और सुविधाएं दिलाई है। अब OIC के इस दल में चीन के दोस्त पाकिस्तान के प्रतिनिधि सैयद मोहम्मद फवाद भी शामिल थे। अब कुल मिलाकर जो जो दिखाया है इन्हें अच्छा ही लगा होगा। सत्तावन देशों के प्रतिनिधि हैं। जब सत्तावन देशों के प्रतिनिधि एक सुर में बोल रहे हैं कि चीन अच्छा कर रहा है तो अच्छा ही कर रहा होगा। अब बाकी कुछ गड़बड़ कर रहे होंगे तो अलग बात है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ मीडिया में एक अलग सा हड़कंप सा मचा हुआ है। क्या हड़कंप? कि भारत ने फिर से सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया है। क्या भारत ने सचमुच ऐसा कर दिया? अब अभी क्यों किया? अब तो वो ऐसी स्थिति में खुद ही है कि अब गए कि कब गए, कब टे बोल दे, एक एक पैर कब्र में लटक रहा है। तो फिर पाकिस्तान के साथ ऐसा करने की जरूरत तो है नहीं। पहली बात ये कि आपको बता दें, मीडिया हाउस अलग-अलग तरह की खबरें छापने लगती हैं, जैसे कि ये दैनिक जागरण ये कह रहा है बारह पंद्रह गए ऊपर। ऐसे ही कई मीडिया हाउस है, क्योंकि खबर कुछ ऐसी थी कि बालाकोट में आतंकियों को मारा भारतीय सेना ने। अब बालाकोट नाम ने पूरी तरीके से कंफ्यूज कर दिया। हाल फिलहाल में ही हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था आतंकवादियों थोड़ा संभल जाओ, पाकिस्तान अपनी हरकतों को समेट लो, वरना भारत के प्रधानमंत्री को 10 मिनट लगे थे पिछली बार ऑर्डर देने में कि सर्जिकल स्ट्राइक कर दो, और हमारी सेना सक्षम है और वो घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक कर देगी, मार देगी, चीजों को खत्म कर देगी। कहा तो ये गया कि POK में कई तरह के लॉन्च पैड बना दिए गए हैं और इन लॉन्च पैड के जरिए आतंकियों की घुसपैठ होती है। वैसे बॉर्डर पर कई बार ये कहा जाता है, सिर्फ भारत की बॉर्डर नहीं, दुनिया में जो भी विवादास्पद बॉर्डर हैं उनके पास यही चीज कहा जाता है कि कई बार सेनाएं एक्शन लेती हैं और वो बात मीडिया तक नहीं आती है, वहीं पे हल हो जाती है। और जब ये मीडिया पर आ जाती है, यानी ढोल पीटने शुरू होते हैं, तो इसका मतलब होता है कि हम खुल्लम खुल्ला ओपन चैलेंज दे रहे हैं। तो भारत ने सीधे आकर आधिकारिक बयान दे दिया ताकि कोई भी ऐसी गलत चीज न फैले जो बाद में जाकर एक मुद्दा बने। भारत के आधिकारिक बयान में इस बात को साफ-साफ कहा गया कि जी नहीं, हमने बालाकोट के अंदर जाकर कोई स्ट्राइक इस बार नहीं की है। बालाकोट में हमने दो आतंकियों के ऊपर गोली जरूर चलाई है और दोनों ही आतंकी एलओसी की तरफ भागे हैं और भागने के बाद जब हमने सर्च ऑपरेशन वगैरह चलाया है तो हमें कुछ सामान मिले हैं जिनमें ए के फोर्टी सेवन मिला है, खून के कतरे मिले हैं, मतलब साफ है कि किसी एक को गोली लगी हुई है और हो सकता है कोई एक मारा गया हो। इन्होंने इस बात को साफ कर दिया। अब इन्होंने ये भी साफ कर दिया कि कंफ्यूजन की वजह क्या थी। ये जो बालाकोट है, ये बालाकोट पुंछ डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे है, ना कि एलओसी के उस पार है। भारत ने ये साफ कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन एक चेहरा जरूर निकलकर सामने आ गया पाकिस्तान का। पाकिस्तान के कार्यवाहक विदेश मंत्री ने अभी हाल फिलहाल में क्या कहा था? इसने कहा था कि हम मनमोहन और मुशर्रफ के बीच जो एग्रीमेंट हुए थे उसी एग्रीमेंट का पालन करेंगे। अब जरा सोचिए, इन्होंने ये कहा कि हम मुशर्रफ और फॉर्मूले पे हम काम करेंगे, हम यूएन में नहीं जाएंगे, मामले को अपने घर में ही निपटाएंगे। एक तरफ ये बातें कह रहे हैं ये, और दूसरी तरफ ये साफ-साफ दिख रहा है आतंकवादी चाहे पुंछ इलाके में ही क्यों ना मारे गए हों, लेकिन आतंकवादी तो आ रहे हैं। इसका मतलब है जो लॉन्च पैड वाली खबर है वो खबर बिल्कुल सही है। इसका मतलब ये भी है कि पाकिस्तान अंदर से बदला नहीं है, ये वैसा ही है जैसा पहले था। अभी सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को दिखाने के लिए, लोन आईएमएफ से कंटिन्यू कराने के लिए ये अच्छा बनने का नाटक कर रहा है, जो इसका असली रूप जैसा था वैसा ही है। खैर, दुनिया भर में बहुत सारी चीजें हो रही हैं, इन सब मामले में आपकी क्या राय है? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।